नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Gyandeep Hindi YouTube channel पर। प्रदेश में बत्तीस सौ तिरपन शिक्षकों की भर्ती का रास्ता साफ। तो उत्तराखंड सरकार की तरफ से महत्वपूर्ण आदेश सामने निकल कर आ रहा है, जहां प्राथमिक विद्यालयों में भर्ती के लिए चुनाव आयोग ने मंजूरी दे दी है। तो उत्तराखंड सरकार की तरफ से महत्वपूर्ण आदेश, जहां बत्तीस सौ तिरपन शिक्षकों की भर्ती अब होंगी। इसको लेकर प्रदेश के सरकारी प्राथमिक स्कूलों में सहायक अध्यापक के बत्तीस सौ तिरपन पदों पर भर्ती के लिए शिक्षा विभाग को चुनाव आयोग से मंजूरी मिल गई है, जिसमें इन पदों पर भर्ती का रास्ता साफ हो गया है। इसमें बारह सौ पचास पद वहीं वर्ष दो हज़ार अठारह और दो हज़ार दो एवं दो हज़ार इक्कीस की रुकी भर्ती के हैं। भर्ती के लिए बीएड डिग्री को अमान्य करने के बाद केवल डीएलएड वाले ही इन पदों पर भर्ती के पात्र होंगे। सरकारी प्राथमिक विद्यालयों में शिक्षा विभाग की भर्ती के लिए विभाग ने वर्ष दो हज़ार अठारह, दो हज़ार बीस और दो हज़ार इक्कीस में तीन हज़ार निन्यानवे पदों के लिए आवेदन मांगे थे। इस दौरान शिक्षक भर्ती के लिए शैक्षणिक योग्यता बीएलएड, बीएड एवं डीएलएड को मान्य कर दिया गया है, लेकिन विभाग ने शासन ने एनआईएमओएस से डीएलएड को भी मान्य कर दिया है। फिर शासन ने एनआईओएस से डीएलएड को भर्ती के लिए मान्य वाला अपना आदेश रद्द कर दिया है, जिससे शिक्षा विभाग भर्ती विवादों में उलझी रही। लेकिन सरकार ने पहले एनआईओएस से डीएलएड और अन्य बीएड अभ्यर्थियों को सरकारी प्राथमिक विद्यालयों में सहायक अध्यापक के पदों पर भर्ती के लिए अमान्य कर दिया है। तो बहुत महत्वपूर्ण अपडेट जहां आपको बता दें कि उत्तराखंड सरकार की तरफ से महत्वपूर्ण फैसला लेते हुए बीएड अभ्यर्थियों को भर्ती से बाहर करने के लिए उत्तराखंड राजकीय प्राथमिक शिक्षा अध्यापक संशोधन सेवा नियमावली दो हज़ार बारह में संशोधन किया गया है। तो उत्तराखंड सरकार ने जो शिक्षा विभाग में शिक्षकों की भर्ती के लिए प्रदेश में बत्तीस सौ तिरपन शिक्षकों की भर्ती का अब रास्ता साफ हो चुका है और जल्द ही इन सभी शिक्षकों की भर्ती कर उत्तराखंड में खाली पड़े जो शिक्षक पद हैं उनको भरने का एक महत्वपूर्ण आदेश जारी कर दिया है। तो सरकार के इस फैसले से आप कितना संतुष्ट हैं, कमेंट बॉक्स पे अपनी राय जरूर दें। इसी तरह की नई लेटेस्ट अपडेट्स के लिए यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।